आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
पश्चिम बंगाल में हिंदू परिवारों के साथ हो रहे अत्याचार को लेकर अंतर्राष्ट्रीय हिंदू परिषद राष्ट्रीय बजरंग दल ने एडीएम सिटी को राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन देकर कार्रवाई की मांग की है।
अंतर्राष्ट्रीय हिंदू परिषद राष्ट्रीय बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने कलेक्ट्रेट में एडीएम सिटी अंजनी कुमार सिंह को राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन दिया। हिंदूवादी कार्यकर्ताओं ने कहा कि पश्चिम बंगाल में हिंदू परिवारों को जिंदा जलाया गया है, अत्याचार किया जा रहा है और मुख्यमंत्री मूक दर्शक बनी हुई हैं।
आज हमने राष्ट्रपति जी को ज्ञापन दिया है जो पश्चिम बंगाल में लगातार हिंदुओं की हत्या हो रही है। ममता बनर्जी जो मूक दर्शक बनी हुई हैं, आँखें बंद करके हिंदुओं पे जो अत्याचार हो रहे हैं, ये एक तरीके की साजिश है जो कश्मीर में हो रहा था सन नब्बे में। आज उसी कश, आज पश्चिम बंगाल भी कलकत्ते को भी एक कश्मीर बना दिया गया है। ये एक साजिश के तहत हो रहा है कि जहाँ बहुसंख्यक मुस्लिम लोग रह रहे हैं वहाँ हिंदुओं पे अत्याचार हो रहे हैं, लगातार हिंदू मारे जा रहे हैं, एक साजिश के तहत कि हिंदू डर के मारे वहाँ से पलायन कर दे। आज हमने ज्ञापन के माध्यम से ये मांग करी है कि वहाँ पर राष्ट्रपति शासन लगाया जाए और हिंदुओं की सुरक्षा के लिए कोई कदम उठाया जाए।
ज्ञापन देने पहुँचे हिंदूवादी कार्यकर्ताओं का कहना था कि हिंदू परिवारों के साथ अत्याचार हो रहा है और मुख्यमंत्री कार्रवाई करने की बजाय चुप्पी साधे बैठी हैं। कार्यकर्ताओं ने ममता बनर्जी सरकार को बर्खास्त कर राष्ट्रपति शासन की मांग की है। कार्यकर्ताओं का कहना है कि अत्याचार बंद नहीं हुआ तो आगरा के कार्यकर्ता पश्चिम बंगाल पहुंचकर आंदोलन करेंगे।
अंतर्राष्ट्रीय हिंदू राष्ट्रीय की मांग है, अपनी आँखें खोले और पश्चिम बंगाल के अंदर ममता बनर्जी की सरकार को बर्खास्त करे, राष्ट्रपति कानून शासन लागू करे और हमारे हिंदू भाई बहनों की सुरक्षा करे। जल्द से जल्द इस कार्य को किया जाए, नहीं तो आगरा से अंतर्राष्ट्रीय हिंदू राष्ट्रीय मंडल का एक प्रतिनिधिमंडल जाएगा जो प्रशासन को बिना बताया जाएगा और जो हो सकेगा अपने हिंदू भाइयों के लिए जाके वहाँ पे कार्य करेगा।
अंतर्राष्ट्रीय हिंदू परिषद और राष्ट्रीय बजरंग दल के कार्यकर्ता ममता बनर्जी के खिलाफ नारेबाजी करते हुए कलेक्ट्रेट पहुँचे। इसके बाद एडीएम सिटी को ज्ञापन दिया। हिंदूवादियों का कहना है कि पश्चिम बंगाल में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाए, जिससे हिंदू परिवार सुरक्षित रह सकें। सी न्यूज के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।